हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं। अदानी ग्रुप ने जो है इनडायरेक्टली एनडीटीवी में उनतीस परसेंट के आसपास की स्टेक खरीद ली है अपनी एसोसिएटेड कंपनी के थ्रू, और यहाँ पर छब्बीस परसेंट के लिए ओपन ऑफर दिया है। फ्रेंड्स, ये न्यूज़ इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि यहाँ पर इस डेवलपमेंट के बाद में एनडीटीवी के फाउंडर्स का भी जो है स्टेटमेंट आई है कि ये एक हॉस्टाइल सॉर्ट ऑफ जो है टेक ओवर करने की कोशिश है और उनके साथ में इस बारे में कोई भी चर्चा नहीं की गई। डिटेल में इस बारे में हम बात करेंगे कि पूरी न्यूज़ एक्चुअली है क्या, और यहाँ पर फ्रेंड्स इस न्यूज़ के बेस पर, इस डेवलपमेंट के बेसिस पर इन्वेस्टर्स के लिए ये पॉजिटिव है, निगेटिव है, एनडीटीवी का शेयर कल किस तरह से रिएक्ट कर सकता है, और इसके अलावा हम इस बारे में भी डिटेल में बात करेंगे कि फ्यूचर आउटलुक इस डेवलपमेंट के बाद इस शेयर का क्या बन रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, easemyinvestments को सब्सक्राइब कीजिए स्टॉक मार्केट के हर अपडेट को पाने के लिए। फ्रेंड्स, अदानी एंटरप्राइजेज जो है एनडीटीवी में कंट्रोलिंग स्टेक खरीदने वाली है। अदानी की एक मीडिया यूनिट है एएमजी मीडिया नेटवर्क्स लिमिटेड, उसके थ्रू ये डील होने जा रही है। डिटेल में आगे हम बात करेंगे। और उनतीस परसेंट के आसपास की स्टेक एनडीटीवी में कंपनी खरीद लेगी और फिर सेबी के रूल के अकॉर्डिंग छब्बीस परसेंट एडिशनल स्टेक के लिए ये ओपन ऑफर लेके आ सकते हैं, जो दो सौ चौरानवे रुपये पे इन्होंने ऑफर किया है। फ्रेंड्स, अब आप समझिए एग्जैक्टली न्यूज़ है क्या। वीसीपीएल नाम की एक कंपनी है, विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड, जो एएमजी नेटवर्क्स लिमिटेड की, जिसकी ऑनरशिप जो है अदानी एंटरप्राइजेस के पास है, उसकी फुली ऑन सब्सिडरी है। अब उस कंपनी के पास, वीसीपीएल के पास में आरआरपीआर होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड के वारंट्स हैं, जो उसको ये राइट देते हैं कि वो उसको वारंट्स को इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट कर सकती है और ninety nine point nine nine percent stake RRPR में एक्वायर कर सकती है। आरआरपीआर के पास में एनडीटीवी की उनतीस परसेंट की होल्डिंग है और ये फाउंडर कंपनी है। तो अगर आरआरपीआर की हंड्रेड परसेंट होल्डिंग जो है वीसीपीएल के पास चली जाती है, जो अदानी की media arm AMG media network limited की फुली ओन्ड कंपनी है, तो इनडायरेक्टली जो है अदानी ग्रुप के पास में एनडीटीवी की उनतीस परसेंट की स्टेक आ गई और उन्होंने ये राइट एक्सरसाइज कर लिया है, यानी कि अब उनतीस परसेंट स्टेक एनडीटीवी की अदानी एंटरप्राइजेस के पास चली गई है। अब फ्रेंड्स, इस ऑफर के बाद में as per the SEBI ruling जो है सेट्स के अकॉर्डिंग, रेगुलेशन के अकॉर्डिंग छब्बीस परसेंट एडिशनल स्टेक एक्वायर करने के लिए ये ओपन ऑफर लेके आ सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर दो सौ चौरानवे रुपये पे कंपनी ने ओपन ऑफर दिया है, जो कि मौजूदा प्राइस से जो मौजूदा तीन सौ सत्तर रुपये का प्राइस है वहाँ से बीस परसेंट के डिस्काउंट पर है। तो ओपन ऑफर के अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये आ, कल स्टॉक में एक गिरावट देखने को मिलनी चाहिए, क्योंकि मौजूदा प्राइस से काफ़ी डाउन, काफ़ी जो है करेक्शन पे, काफ़ी जो है डिस्काउंट पर यह ओपन ऑफर आया है। कहीं ना कहीं मार्केट को इन सब न्यूज़ का आइडिया था। जिस तरह से एनडीटीवी के शेयर ने पिछले एक महीने में या डेढ़ महीने में मैं कहूँ रन दिखाया है, वो पहले से ही कहीं ना कहीं इस तरह के न्यूज़ का इंडिकेशन दे रहा था। ये स्टॉक लगभग दस गुना के आसपास बढ़ चुका है पिछले कुछ समय में। बहुत ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली है यहाँ पे फ्रेंड्स। और तो यहाँ पर अब न्यूज़ ब्रेक हो गई है और इसके बाद जो है यहाँ पर जो है स्टॉक में कल के सेशन में करेक्शन देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स, इस डेवलपमेंट के बाद में एनडीटीवी ने स्टॉक एक्सचेंज को ये बोला है कि राधिका और प्रणव रॉय जो कलेक्टिवली sixty one point four five percent की स्टेक कंपनी में रखते हैं, कंपनी के फाउंडर हैं, उनसे किस किसी इस तरह का कोई भी डिस्कशन नहीं किया गया है। एक्चुअली जो स्टेक जो है आरआरपीआर के पास थी वो एनडीटीवी के लोन के फॉर्म में थी और वहाँ पर उनके पास राइट्स था कि वो उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके 29% की स्टेक ले सकते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी डेवलप हो रही है, हॉस्टाइल टेक ओवर की बातें यहाँ पे हो रही हैं। फ्रेंड्स, अगर ये ओपन ऑफर में टेंडर करते हैं पूरे शेयर्स और 26% एडिशनल स्टेक अदानी ग्रुप के पास जाती है तो भी एक बड़ा चंक इक्विटी डाइल्यूट होने के बाद फाउंडर्स के पास रहेगा। तो ये डेवलपमेंट वाकई ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है और पॉलिटिकली भी काफ़ी मायने के निकाले जा रहे हैं। हालांकि एज ए एनालिस्ट हम उस पर कमेंट नहीं करेंगे, पर ये डेवलपमेंट्स काफ़ी जो हैं इंटरेस्टिंग हैं, काफ़ी अपनी तरह में यूनिक हैं और देखने वाली बात होगी कि अब आगे किस तरह के यहाँ पर न्यूज़ फ्लो डेवलपमेंट्स निकल के आते हैं। और ये शायद लिटिगेशंस में भी मामले फंस सकते हैं, जिस तरह से फाउंडर्स का स्टेटमेंट यहाँ पर आया कि उनसे कोई डिस्कशन नहीं किया गया। तो देखना होगा टर्म्स एंड कंडीशंस वहाँ पे आरआरपीआर में क्या थी कन्वर्जन को लेके, लिटिगेशन में भी ये मामला जा सकता है। पर फिलहाल हम सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे शेयर होल्डर्स के लिए टेबल पर कुछ है या नहीं। फ्रेंड्स, इन्वेस्टर्स की अगर बात करें तो ओपन ऑफर ऑब्वियसली बीस परसेंट स्टेप डिस्काउंट पे, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर इन्वेस्टर के लिए कुछ है और स्टॉक में यहाँ से एक बड़ी गिरावट देखने को आपको मिल सकती है इस डेवलपमेंट के बाद में। है। दूसरी बात फ्रेंड्स यहाँ पर यह है कि अगर अदानी ग्रुप के पास कंट्रोल जाता है तो फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से तो यहाँ पर बड़े डेवलपमेंट्स और देखने को मिल सकते हैं। हालांकि अदानी ग्रुप एक काफ़ी बड़ा अट्ठारह उन्नीस लाख करोड़ का ग्रुप है, तो ऐसे में छोटी छोटी आर्म्स कहीं होती हैं। रिलायंस के केस में भी हमने देखा है, हाथवे केबल, डन नेटवर्क ने कुछ ऐसा बहुत बड़ा वहाँ पे हमें टर्न अराउंड देखने को नहीं मिला। वो चीज़ मुझे एनडीटीवी में भी लगती है कि भले ही मैनेजमेंट कंट्रोल चेंज हो, कुछ बहुत बड़ा हो जाएगा, मुझे उसके चांसेस बहुत कम लगते हैं। बड़ा जो है ग्रुप है अदानी ग्रुप अट्ठारह उन्नीस लाख करोड़ का, ऐसे में एक छोटी सी मार्केट कैपिटल वाली कंपनी दो ढाई हज़ार करोड़ में कोई वहाँ पे कुछ बहुत फोकस होगा, इसकी चांसेस मुझे कम लगते हैं।
तो फ्रेंड्स, दोनों ही तरीके से देखा जाए तो शेयर होल्डर्स के लिए जो होना था वो हो चुका है। मुझे यहाँ से इस न्यूज़ के ऊपर इस शेयर में कोई बड़ी तेज़ी आएगी वो तो देखने को लगता ही नहीं है। हालांकि यहाँ बड़े करेक्शंस की उम्मीद ज़रूर है। दूसरी बात, जिस तरह से ये रस्साकशी वाला मामला अब चल रहा है, ये लिटिगेशन में जा सकता है। यहाँ पर जो है कोर्ट में ये मामला फंस सकता है। देखने वाली बात होगी, डेवलपमेंट्स काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। कुछ भी होगा तो हम वीडियो बना के आपके लिए ज़रूर पोस्ट करेंगे। पर मेन जो बात है फ्रेंड्स, इस बात को समझिए कि इस न्यूज़ के बेस पे आपको आप स्टॉक में पोजीशन ना बनाए ये सोच के कि अडानी का नाम जुड़ गया तो हज़ार दो हज़ार रुपये हो जाएगा। आपने देखा है कि काफ़ी अडानी ग्रुप के शेयर्स में आज बड़ी गिरावट देखने को मिली है। कुछ रेटिंग एजेंसीज ने भी, रिसर्च फर्म्स ने भी कुछ कंसर्न्स रेज किए हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपना इस बात को समझिए कि शेयर होल्डर्स के लिए कुछ नहीं है, न्यूज़ के अपने वैसे काफ़ी इंपॉर्टेंस है, that is a separate thing, but stake holder के लिए, शेयर होल्डर्स के लिए यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है जिसकी वजह से वो यहाँ पर नई पोजीशन बनाए या फिर शेयर में कोई बड़ी तेज़ी देखने को मिले। हालांकि अब डेवलपमेंट्स कैसे होते हैं वो देखना होगा आगे। कुछ भी डेवलपमेंट्स होता है वीडियो बना के आपके लिए पोस्ट करेंगे। आप बने रहिए आपके अपने चैनल easemyinvestment के साथ में। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें।